साथियों, सरकार पूरा प्रयास कर रही हैं कि कोरोना महमारी के समय में आपको गावों में रहते हुए किसी से कर्ज न लेना पड़े, किसी के आगे हाथ न फैलाना पड़े, गरीब के स्वाभीमान को हम समझते हैं। आप स्रम एव जयते, स्रम की पूजा करने वाले लोग हैं। आपको काम चाहिए, आउसर चाहिए, रोजगार चाहिए। इस भावना को सर्वोपरी रखते हुए ही सरकार ने इस योजना को बनाया है। इस योजना को इतने कम समय में लागू किया है। इस से पहले आपकी और देश के करोडों गरीबों की ततकालिक जरूरतों को पूरा करने के लिए भी सरकार ने लोगडाउन के प्रारम में तुरंट एक के बाद एक कदम उठाए थे। आत्म निर्भाद भारत अभ्यान की शुरुआ थी। प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना से हुई थी। और मुझे बराबर याद है कि जब शुरू में हमने गरीबों के लिए इतनी योजना ये लाए तो चारे तरफ चिलना हट शुरू हुई थी। उध्योगों का क्या, व्यपार का क्या, MSM का क्या। सबसे पहले ये करो, बहुत लोगों ने मेरी आलोचना की थी। लेकिन मैं जानता हूँ, इस संकट में गरीब का हाथ पकटना प्रास्पिकता थे मेरी। और इसलिए हमने सबसे पहले गरीबों पर बल दिया था। इस योजना पर कुछी सप्ता के भीतर करीब-करीब पौने दो लाग करोड रुपे खर्च किये गए। इन तीन महिनों में असी करोड गरीबों की थाली तक राशन दाल पहुचाने का काम हुआ। राशन के साथ साथ उन्हें गैस सिलिंडर भी मुप्त दिये गए। इसी तरह बीस करोड गरीब माताओ बहनों के जनदन खातों में दस हजार करोड रुपे से अधिक सीधे ट्रांसफर किये गए। गरीब, बुजूर्ग, मातों, बहनों और दिव्यांग साथियों के लिए एक हजार रुपिय के सहायता भी सीधे उनके खातों में भेजी गई सोचिए अगर गर गर जाकर आपके जन दन खाते न खुलवाए गए होते मोबाइल से इन खातों और आधारकार को जोड़ा नहीं होता तो यह संभव होता क्या इतने कम समय में रुपिय योजनाए पहुँचती क्या और पहले का समय तो आपको भी याद है क्या होता था पैसे उपर से चलता था तो आपके नाम से ही चलता था लेकिन न कभी वो आप तक पहुँचता था न कभी वो पैसा आपका होता था पता नहीं कहां चला जाता था, कहां गायब हो जाता था, अब ये सब बदल रहा है, आपको सरकारी दुकान से अनाज की दिक्कत न हो इसके लिए, एक देश, एक राशनकार, योजना भी शुरूर की गई है, जानी की अब हमारे गरीब भाई बहन एक ही राशनकार पर देश के किसी भी राज्य में, किसी भी शहर में, अगर उनको वहाँ जरूरत है, तो वहाँ भी राशन ले सकेंगे.